मुखबीर के द्वारा सूचना प्राप्त हुई थी कि आनव बजार में सरस्वत अपार्टमेंट में सेगंड फ्लोर पर व्यास्य ब्रत्ती हो रही है मुखबीर की सूचना पर तदकाल एक्सन लेते हुए वरिष्ट दिगारिगण को बताया गया तता महिला श्टाब और थाने के श्टाब को लेकर दभीज दिया दभीज देने पर मोके पर राजिश मिस्रा नामक विक्ति के द्वारा ये संचालन करती हुए पाया गया और इसमें तीन ग्रहक और दो महिलाओं को कश्टिदी में लेकर पूस्ताज किया गया पूस्ताज पर ये ग्यात हुआ कि इनके द्वार जो है व्यस्य ब्रती कराई जाती है प्राजमी ग्रूप से पूस्ताज पर पता चला है कि ये राजिस मिस्रा जोकी सिरीनगर का कागड का रहने वाला है यहां मजदूर बरके के लोगों को टार्गेट करता है उस सस्ते में ये सुविदा उपलप्त कराता है अभी तो प्राणुमी ग्रूप से क्याव अभी हुआ है इन से और भी पूस्ताज की जा रही है संभवतों इन्होंने अपने नामपते भी गलत बता होंगे इसकी तजदिक की जा रही है और इनकी बिरूद यदि अन्य थाने में और भी अफराद है तो वह भी देखा जा रहा है अभी इसने जो है लगवक देड़ म कराय से लिए हुआ था और उसके बाद से धन्दा सुरू किया था इसका मकान पाई यह कोई जयपूर में रहते हैं जिनका यह मकान है इसके सम्वद मों फूस्ताज की जा रही है जो संचालि करा रही है इसका क्या बिक्राउण का रहता है यह सिरी नगर काघड कर रहने वा कर रहे हैं इसमें और भी यदी ऐसा पाए जाता है कि इसमें किसी और लिकिसी की संलिप्तता है तो उस पर भी सक्त कारवाई की जाएगी तोटल अभी जो है छे आरूपी पकड़े गए हैं और इंदोर के आरूपी